बच्चों, पिछले वीडियो में हमने जाना भाजपा के अभ्युदय के बारे में, उसकी हिंदुत्व की राजनीति के बारे में और देश के सामने आए कुछ महत्वपूर्ण मामलों के बारे में, जो साहबानो मामला, अयोध्या मामला या फिर गुजरात दंगे की बातें। ये बातें जानकर हमने सांप्रदायिकता, धर्मनिरपेक्षता के महत्वपूर्ण सवालों को उठाया और इन सवालों के मद्देनज़र भारतीय राजनीति के परिवर्तनों और बदलावों को समझने की कोशिश की। इस भाग में हम जानेंगे एक आम सहमति के बारे में। हम जान चुके हैं गठबंधन का दौर जारी है, विभिन्न दल मिलकर सरकारें बना रही हैं। तो इन विभिन्न दलों की सरकारों के बीच, इन विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच उदय हो रहा था एक नई सहमति का। क्या थी ये नई सहमति, क्या परिणाम इसके होने वाले हैं भारतीय राजनीति पर, चलिए चर्चा करते हैं अपने इस भाग में। बच्चों, आपके सामने एक ग्राफ दिखाई दे रहा है। ये ग्राफ कांग्रेस और भाजपा की चुनावी जीत हार का बदलता परिदृश्य है। यहाँ पर उन्नीस सौ चौरासी से लेकर 2004 तक प्राप्त लोकसभा सीटें दिखाई गई हैं कांग्रेस और भाजपा को। अर्थात उन्नीस सौ चौरासी से लेकर 2004 तक लोकसभा में जो लोक आम चुनाव हैं लोकसभा में, उनमें सीटों का जो कहें कि ऊपर नीचे होना है कांग्रेस और भाजपा का, वो हमें दिखाया है। जैसे कि देखते हैं अपन यहाँ उन्नीस सौ चौरासी की अगर बात करें तो भाजपा को केवल दो सीटें उन्नीस सौ चौरासी की लोकसभा चुनाव में मिली थी और वहीं कांग्रेस को टोटल 415 सीटें इस लोकसभा चुनाव में प्राप्त हुई थी। फिर हम बात करते हैं उन्नीस सौ नवासी की, तो उन्नीस सौ नवासी में भाजपा को 85 यानी कि पिचासी सीटें प्राप्त होती हैं और वहीं कांग्रेस को एक सौ सत्तानवे सीटें प्राप्त होती हैं। यहाँ आपको दिख रहा है ग्राफ, कांग्रेस का गिरता हुआ और भाजपा का बढ़ता हुआ। अगर हम बात करते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे की, तो यहाँ पूरी टक्कर भाजपा देने लगी है कांग्रेस को और भाजपा को 221 सीटें प्राप्त होती हैं, जहाँ कांग्रेस को दो सौ चौवालीस सीटें प्राप्त हुई हैं। अर्थात सीटों का अंतर अब बहुत कम हो गया है अगर हम तुलना करते हैं उन्नीस सौ चौरासी से। तो अगर हम उन्नीस सौ छियानवे में चलते हैं तो यहाँ हम देखते हैं कि भाजपा ने इस अंतर को पाटते हुए कांग्रेस से ज़्यादा सीटें प्राप्त की, जो थी एक सौ साठ और कांग्रेस को मिलती हैं सीटें एक सौ चालीस। उन्नीस सौ अट्ठानवे की अगर हम बात करें तो भाजपा ने फिर ज़्यादा सीटें जीती हैं, जो है एक सौ बयासी और कांग्रेस को मिली हैं एक सौ इकतालीस। अगर हम बात करते हैं उन्नीस सौ निन्यानवे की, तो एक बार फिर भाजपा ने सीटें ज़्यादा प्राप्त की हैं एक सौ और कांग्रेस को मिली हैं केवल 114। 2004 में फिर कांग्रेस की स्थिति सुधरी है और कांग्रेस को 145 सीटें और भाजपा को उससे थोड़ी सी कम 138 मिली हैं। मतलब कि अब एक राजनीति में कड़ी प्रतिस्पर्धा और कड़ी टक्कर भाजपा कांग्रेस को देने लगी थी। लेकिन यहाँ इस परिदृश्य से कुछ स्पष्ट सा होता हुआ नजर आएगा। अगर हम इन वर्षों की बात करें, अगर हम इन दशकों की बात करें, तो हम देखते हैं कि यहाँ इन दोनों दलों को प्राप्त सीटें कुल सीटों के 50% तक भी नहीं पहुँच पाई हैं। तो बाकी सीटें कहाँ गई, बाकी वोट कहाँ गए? चलिए जानते हैं इस बारे में कि कहाँ थी बाकी सीटें, कहाँ थे बाकी वोट और क्या प्रभाव पड़ा भारतीय राजनीति पर। देखिए, कांग्रेस और भाजपा के दोनों को मिले वोटों को जोड़ दें तब भी उन्नीस सौ नवासी के बाद से उन्हें इतनी सीटें या इतने वोट नहीं मिले थे कि वो कुल मतों के 50% से ज़्यादा हों। सीटें भी लोकसभा के कुल सीटों के 50% से अधिक नहीं हैं। नब्बे के दशक में मुकाबला भाजपा नीत गठबंधन और कांग्रेस नीत गठबंधन के बीच चला। एक गठबंधन भाजपा के नेतृत्व में बना, दूसरा गठबंधन कांग्रेस के नेतृत्व में बना। तो अब जो मुकाबला चल रहा था सत्ता का, अब जो मुकाबला चल रहा था सरकार बनाने का, वो कांग्रेस पार्टी या भाजपा पार्टी के बीच में नहीं था। अब ये मुकाबला था ये कांग्रेस नेतृत्व वाले गठबंधन और भाजपा नेतृत्व वाले गठबंधन के बीच चल रहा था। 2004 के लोकसभा चुनाव की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ राजग की हार हुई। राजग यहाँ भाजपा नीत गठबंधन है और यहाँ दोनों को प्राप्त वोटों का जो अंतर था वो कम ही था। यहाँ जीत हुई वो सप्रंग की हुई और सप्रंग ने अपनी सरकार बनाई। सप्रंग है वो कांग्रेस नीत गठबंधन है, कांग्रेस के नेतृत्व वाला गठबंधन है। इसने वाम मोर्चा का समर्थन लिया और अपनी सरकार बना ली, लेकिन इन दोनों गठबंधनों को प्राप्त वोटों के प्रतिशत में कोई बहुत ज़्यादा अंतर देखने को नहीं मिला था। कांग्रेस का पुनरुत्थान हम इसको कह सकते हैं क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में ये पहली दफ़ा था जब कांग्रेस ने अपनी स्थिति को सुधारा था, यानी कि ज़्यादा वोट प्राप्त किए थे। इस दौर में जब हमने यहाँ देख पा रहे हैं, हमने बात की थी कि दोनों ही पार्टियाँ हैं वो कुल जो सीटें हैं उनका 50% भी प्राप्त नहीं कर पा रही हैं। तो ये जो सीटें हैं वो अन्य दलों के पास जा रही हैं। बहुत सारे अन्य दल बने हुए थे जो कि अन्य छोटे दल थे, उनके पास इन सीटों का और इन वोटों के प्रतिशत का बंटवारा हो रहा था। किस तरह के थे ये दल? देखिए, उन्नीस नब्बे के दशक के बाद हमारे सामने चार तरह की पार्टियों का उभार हुआ। कौन सी थी वो चार पार्टियां? कुछ पार्टियां थी जो कांग्रेस के साथ गठबंधन में शामिल थी, कुछ पार्टियां थी जो भाजपा के साथ गठबंधन में शामिल थी और वाम मोर्चा के दल थे, और कुछ ऐसे दल थे जो कि इन तीनों में से किसी में भी शामिल नहीं थे। और अब राजनीतिक मुकाबला बहुकोणीय हो चला था और इसीलिए इनके बीच इतनी सारी पार्टियों के बीच बंट चुका थी, थी सीटें और वोट। तो इसीलिए हमें देखने को मिलता है कि भाजपा और कांग्रेस दोनों को ही मिलने वाला, चाहे हम सीटों का प्रतिशत देखें या फिर वोटों का प्रतिशत देखें, वो 50 तक ही पहुंच पा रहा था मुश्किल से। बढ़ती सहमति की हम बात करें तो अब अनेक महत्वपूर्ण मसलों पर अधिकतर दलों में एक आम सहमति सी बन चली थी। राजनीति में लगातार मुकाबला बहुकोणीय हो रहा था। दोनों गठबंधनों में से कोई एक गठबंधन सरकार बना रहा था, लेकिन कुछ आम सहमति हमने देखा अभी कि जो गठबंधन थे बहुत सारे दलों को लेकर बने थे। इस बात का यहाँ आपको थोड़ा सा होमवर्क करना है, गूगल करना है और देखना है कि जो भाजपा नीत गठबंधन है राजग, उसमें कौन-कौन से दल हैं, और जो सप्रंग नीत गठबंधन, सॉरी सप्रंग गठबंधन है जो कि कांग्रेस नीत गठबंधन है, उसमें कौन-कौन से दल हैं, टोटल कितने दल हैं। तो आप जान पाएंगे कि कितने सारे दलों के बीच हमारे वोट बंट रहे थे, हमारी लोकसभा की सीटें बंट रही थी। और इन इतने सारे दलों के बीच अब एक आम सहमति बन चली थी कुछ मुद्दों पर। कौन-कौन से थे वो मुद्दे? सबसे पहला मुद्दा था नई आर्थिक नीति का। नई आर्थिक नीति पर सभी दलों में आम सहमति थी और सभी दलों का ये मानना था कि इस नई आर्थिक नीति से देश समृद्ध होगा और भारत विश्व की एक आर्थिक शक्ति बनेगा। दूसरा जो सहमति का मुद्दा था वो था पिछड़ी जातियों की राजनीतिक और सामाजिक दावे की स्वीकृति, कि जो पिछड़ी जातियां हैं जिसकी हमने मंडल आयोग, जो मंडल आयोग के बारे में हम पढ़ रहे थे, मंडल मुद्दे के बारे में हम जान रहे थे, तब चर्चा की थी, तो उन जातियों के राजनीतिक और सामाजिक दावे की स्वीकृति अब सभी दल कर रहे थे। और साथ ही इस बात पर सहमति थी कि शिक्षा और रोजगार में इन पिछड़ी जातियों के लिए सीटों में आरक्षण होना चाहिए और सत्ता में भी इन अन्य पिछड़ा वर्ग है इसकी समुचित भागीदारी होनी चाहिए। इस पर आम सहमति बन रही थी सभी राजनीतिक दलों में। अगली सहमति थी शासन में प्रांतीय दलों की भूमिका को लेकर कि जो प्रांतीय दल हैं वो केंद्रीय सरकार में साझीदार होने चाहिए और पिछले कई सालों में इन प्रांतीय दलों ने देश की राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो इन मुद्दों पर सभी दलों में एक आम सहमति बनने लगी थी।
साथ ही विचारधारा की जगह कार्य सिद्धि पर जोर, विचारधारागत सहमति के बगैर अब राजनीतिक गठजोड़ हो रहे थे, अर्थात कि बहुत सारे विपरीत विचारधारा वाले दल, अलग-अलग विचारधारा वाले दल आपस में गठजोड़ कर रहे थे, गठबंधन कर रहे थे, सरकार बना रहे थे और वो सरकारें सफलतापूर्वक अपने कार्यकाल पूरा करते हुए कार्य कर रही थी। अर्थात विचारधारा की जगह जोर दिया जाने लगा था कार्य सिद्धि पर कि कार्य किस तरह से करने हैं, काम कैसे करना है, इस बात को ज़्यादा महत्वपूर्ण मानने पर आम सहमति बन चली थी। उदाहरण के लिए अगर हम देखते हैं तो अधिकतर दल भाजपा की हिंदुत्व की विचारधारा से सहमति नहीं रखते थे, लेकिन फिर भी भाजपा के साथ गठबंधन में शामिल हुए, सरकार बनाई और वो सरकारें अपना निर्धारित कार्यकाल पूरा करती थी। तो हमने देखा कि किस तरह से इन विभिन्न मुद्दों पर एक आम सहमति विभिन्न राजनीतिक दलों में बन चली थी। इस आम सहमति का क्या प्रभाव भारतीय राजनीति पर होने वाला था? क्या ये आम सहमति एक सकारात्मक परिवर्तन या दृष्टिकोण लेकर आई थी या फिर कोई इसका विपरीत प्रभाव भी देखा जा सकता था? देखिए, ये सभी महत्वपूर्ण बदलाव हैं और आगामी राजनीति पर इन सभी बदलावों के दायरे में आकार लेगी। ये जो बदलाव हमारी भारतीय राजनीति में हो रहे थे, नए दलों का अभ्युदय, गठबंधन की राजनीति, विभिन्न प्रकार के दलों के गठबंधन और इन दलों की बन रही आम सहमति, ये सारे के सारे बदलाव हमारी आगामी जो राजनीति है, होने वाला आने वाला जो भविष्य है, उसमें राजनीति पर निसंदेह अपना प्रभाव डालने वाले थे। कांग्रेस के प्रभुत्व के दौर से हमारी जो राजनीति थी वो अब दलों की प्रतिस्पर्धा के पड़ाव तक पहुंच चुकी थी और हमने देखा कि किस तरह से दो दलों के बीच में एक कड़ी प्रतिस्पर्धा, एक कड़ी टक्कर थी। इस प्रतिस्पर्धा के बीच कुछ मसलों पर सहमति है। राजनीतिक दल जन आंदोलन और संगठन विकास के नए रूप, स्वप्न और तरीकों की पहचान कर रहे हैं। हालांकि राजनीतिक दलों में कुछ मसलों पर सहमति है, लेकिन फिर भी जन आंदोलन और जो राजनीतिक दल हैं वो अब नए स्वप्न देख रहे हैं, वो विकास के नए मुद्दे तलाश रहे हैं, एक कहें कि अपन नया तरीका अब वो पहचान करने की कोशिश कर रहे हैं। उन मुद्दों में गरीबी है, विस्थापन, न्यूनतम मजदूरी, आजीविका और सामाजिक सुरक्षा के मसले हैं। जन आंदोलनों के जरिए राजनीतिक एजेंडे के रूप में अब हमारे सामने आ रहे हैं। ये आंदोलन राज्यों को उनकी जिम्मेदारियों के प्रति सचेत कर रहे हैं, सचेत कर रहे हैं सरकारों को और सचेत कर रहे हैं राजनीतिक दलों को भी उनकी भूमिका को लेकर।
तो जाना हमने अपने इस अध्याय में भारतीय राजनीति में आए नए बदलावों के बारे में और देखा कि किस तरह से पूरी तरह परिवर्तनकारी रहे ये राजनीतिक बदलाव हमारी भारतीय राजनीति के लिए। जहां हमने जाना था कांग्रेस के एक प्रभुत्व के दौर को, जहां कांग्रेस सभी राज्यों में, केंद्र में लगातार एक कहें कि महत्वपूर्ण दल बना हुआ था, लगातार जीत रही थी, बहुत बड़ी जीत से जीत हासिल कर रही थी, बहुत बड़ी कहें कि अपन विजय हासिल कर रही थी, बहुत सारी सीटें प्राप्त कर रही थी। और उसके बाद हम पहुंच गए ऐसे दौर में जहां कोई भी अकेली पार्टी बहुमत प्राप्त नहीं कर पा रही थी। तो इस तरह के ये बदलाव हमारी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के लिए सदैव उपयुक्त थे और ये शासन प्रणाली ज्यों-ज्यों आगे की ओर बढ़ती जाएगी त्यों-त्यों ये सकारात्मक बदलाव, नव परिवर्तन हमें देखने को मिलते रहेंगे। लेते हैं प्रश्न। पहला प्रश्न है 2004 के लोकसभा चुनावों के परिणाम क्या रहे। 2004 के लोकसभा जो चुनाव थे उसके परिणामों में किस गठबंधन ने सरकार बनाई थी, इस बारे में आपको लिखना है। 2014 के लोकसभा चुनाव के परिणाम क्या थे। ये 2014 के लोकसभा चुनाव के जो परिणाम थे, हालांकि हमारे इस अध्याय में इनके बारे में कोई चर्चा नहीं की गई है, लेकिन फिर भी प्रश्न के रूप में इसको शामिल करना अति महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि 2014 के लोकसभा चुनाव फिर हमारी राजनीति में एक नया परिवर्तन लेकर आए थे। 2014 के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर किसी पार्टी ने पूर्ण बहुमत प्राप्त किया था और सबसे बड़ी बात कि वो पार्टी कांग्रेस नहीं थी। अब तक भारत के इतिहास में, भारतीय राजनीति के इतिहास में पूर्ण बहुमत प्राप्त करने वाली पार्टी लोकसभा के चुनाव में कांग्रेस हुआ करती थी, लेकिन इस बार 2014 के चुनाव में और उसके बाद में 2019 के चुनाव में भी, तो इन दोनों ही चुनाव के जो परिणाम हैं वो भारतीय राजनीति में एक नए बदलावों को इंगित करते हैं, नए बदलावों को दर्शाते हैं। तो इस बारे में आपको अपने विचार लिखने हैं। पहले आपको एक नज़रिया विकसित करना है। उन्नीस सौ नवासी से लेकर 2004 के लोकसभा चुनावों तक हमने जो गठबंधन की सरकारें बन रही थी उसके बारे में जाना, हमने वो जो बदलाव हो रहे थे उनको भी पढ़ा। तो उसी नज़रिए के मद्देनज़र अब आपको ये देखना है कि आपकी सोच से, आपकी नज़र से, आपकी समझ से जो 2014 और 2019 के लोकसभा चुनाव के परिणाम हैं वो कैसा परिवर्तन हमारी भारतीय राजनीति के अंतर्गत ला रहे हैं। और ये पूर्ण रूप से मौलिक जवाब आपको लिखना है जो निसंदेह बढ़ाएगा आपकी राजनीतिक समझ को। धन्यवाद।